फ्रेंड्स, ये जो सामने आप लोग पुदीना देख रहे हैं, ये दो साल पुराना मेरा पुदीना है। तो आज मैं आपको बताऊंगी कि जैसे ही सर्दियां ख़त्म हो और गर्मियां आनी शुरू हों तो आपको अपने पुराने पुदीने के पौधे की देखभाल कैसे करनी है, उसमें कौन सी फर्टिलाइज़र देनी है, कितनी देर उसको धूप दिखाना है और किस तरीके से इसको पानी देना है जिससे कि ये पौधा जल्दी घना हो जाए और आपको ढेर सारा पुदीना फिर से गर्मी में हार्वेस्ट करने को मिल जाए। तो मेरे साथ वीडियो में बने रहिएगा। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है। जैसे ही सर्दियां शुरू होती हैं ये डोरमेंसी पीरियड में चला जाता है और अपनी ग्रोथ को रोक देता है। लेकिन जैसे ही बसंत ऋतु आती है और हल्का सा टेम्परेचर बढ़ता है, पुदीना अपनी ग्रोथ को फिर से शुरू कर देता है। पुदीने के पौधे में जड़ें नहीं होती हैं, इनके लंबे तने ऊपर की ओर बढ़ते हैं और ऊपर ही की तरफ इसमें फूल आते हैं। आप लोगों ने अपने पुदीने के पौधे को अगर गौर से देखा होगा तो आपने पाया होगा कि इसमें जड़ें वहीं पर बनती हैं जहां पर इसका तना मिट्टी को छूता है, जिससे ये वहीं पर फैलता जाता है। और फ्रेंड्स, यही कारण होता है कि पुदीना फैलकर इतना सारा हो जाता है एक पौधा लगाने पर। तो चलिए अब बताती हूँ कि अपने पुराने पौधे को घना बनाने के लिए हमें क्या-क्या काम इस पे करना है अभी इसी February के महीने में। तो सबसे पहले इसको घना बनाने के लिए हमें इसकी कटिंग करनी होगी। तो कटिंग करने के लिए पुदीने की जितनी भी एक्स्ट्रा ग्रोथ है इस सब को हटा देना है और इसकी कटिंग हमें बॉटम से करनी है जिससे कि नई ग्रोथ वहीं से स्टार्ट हो जाए। और जो भी इस पे सूखी डालियां हैं जिनको हरी नहीं होनी है या जो पत्तियां ख़राब हो गई हैं उन सभी को पौधे पर से हटा देते हैं। साथ में अगर पौधे में किसी तरीके का खरपतवार या कोई घास वगैरह है तो उसको भी हटा देते हैं, जिससे कि जब पौधा अपनी ग्रोथ को स्टार्ट करे तो उसको किसी तरीके की रुकावट ना आए। कटिंग करने के बाद मिट्टी की हल्की सी गुड़ाई कर देते हैं, लेकिन इस बात का ध्यान रखना है कि तनों को बचाकर धीरे से गुड़ाई करनी है, क्योंकि इनमें जड़ें नहीं होती हैं, इनमें जड़ें इनके तनों में ही होती हैं। आप रिपोर्ट भी अभी कर सकते हैं, लेकिन अभी इसके लिए ये समय सही नहीं है। मार्च के महीने में रिपोर्ट या फिर कटिंग के द्वारा पौधे को लगाया जा सकता है। अभी सिर्फ अपने पुराने पुदीने के पौधे की सिर्फ कटिंग करके उसको खाद ही देना है। क्योंकि पुदीने के तने पूरी मिट्टी में फैले हुए हैं और इन तनों को बचा के हल्की सी जगह बनानी है खाद देने के लिए। और खाद देने के लिए इसमें वर्मी कंपोस्ट और नीम खली का पाउडर मिलाना है। फ्रेंड्स, नीम खली के पाउडर से अगर किसी तरीके का कोई कीड़ा मकोड़ा होएगा तो वो पौधे पर से हट जाएगा। अगर किसी तरीके की फंगस वगैरह भी मिट्टी में लगी हुई है तो वो भी इससे हट जाएगी। और वर्मी कंपोस्ट देने का ये फ़ायदा होगा कि इसमें नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम के अलावा बहुत से ऐसे माइक्रो होते हैं, जो कि पौधे की अच्छी ग्रोथ के लिए काफ़ी ज़रूरी होते हैं। तो चूँकि पौधों के तने मिट्टी में काफ़ी फैले हुए होते हैं, इसलिए फ्रेंड्स इसमें खाद हमेशा छिड़क के दी जाती है। तो आप जब अपने पौधों में खाद दें तो हमेशा ऊपर से छिड़क के इस तरीके से दे दें और देने के बाद में ऊपर से पानी डाल दें। पानी इतना देना होता है जितना कि अच्छी तरीके से मिट्टी भीग जाए। आप देखेंगे कि लगभग एक हफ्ते बाद ही आपके पौधे में नई ग्रोथ आनी शुरू हो गई है। और अब इस पौधे को धूप की बात करें तो फ्रेंड्स अभी इसको आप धूप में रख सकते हैं, लेकिन जब अप्रैल मई की तेज़ धूप होती है उस समय इसको किसी सेमी शेड एरिया में उठा के रखना होता है और नहीं तो पुदीने की पत्तियाँ जल जाती हैं। तो अगर अभी आप अपने पुराने पुदीने के पौधे पर इस तरीके से काम कर देते हैं तो आपका पौधा फिर से नया जैसा उतना ही घना और हरा भरा हो जाएगा और आपको बहुत जल्दी हार्वेस्ट करने को फिर से मिलने लगेगा। तो ये था फ्रेंड्स आज का वीडियो और वीडियो में मैंने बताया कि अपने पुराने पुदीने के पौधे को फिर से हरा भरा कैसे किया जा सकता है फरवरी के महीने में किस खाद को डालकर। तो फ्रेंड्स उम्मीद करती हूँ कि वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा और अगर वीडियो पसंद आया हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करिएगा और अगर मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा।